राष्ट्रे स्वैम सहवक संग सरसंग चालक डॉक्टर मोहन भागवत ने कहा है कि हमें राष्टरबात शब्द का इस्त्माल नहीं करना चाहिए क्यूंकि इसका अर्थ नाजी या हिटलर से निकाला जा सकता है उन्होंने कहा कि हमें राश्ट्र या राश्ट्र जैसे शब्दों का प्रमुक्ता से इस्तिमाल करना चाहिए जारखन के राची स्टेत महारबादी में आयोजित संग समागम में हिस्सा लेने पहुँचे भागवत ने ये बाते कही मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भागवत ने कहा कि भारत को बनाने में हिंदूों की जवाब देही सबसे अधिक है। हिंदू अपने राश्च्र के प्रती और जिम्यदार बने। उन्होंने कहा कि हिंदू भारत के सभी धर्मों का प्रतिनिद्वित्म करता है और उन्हें एक सूत्र से जोड़ता है। भारत को विश्वगुरु बनाना सभी का लक्षे होना चाहिए। मौराबादी में रांदयाल मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में हजारों की संख्या में एकत्रित हुए स्वयम सेवकों को भागवत ने संभोधित किया। उन्होंने कहा टिकेट पाने की लालसा से शाखा में आने वाले इससे दूर रहें। यहाँ कोई लोब लालत सिध नहीं होगा। किसी पत की चाह में रसेस से जुड़ने वालों के लिए संग में कोई जगा नहीं है। उन्होंने कहा कि संग में कुछ लेने नहीं बलकि कुछ देने आए। दुनिया में कई देश बड़े बले और पतित हो गए। आज भी बड़े देश है। जिनको आज का सब्सक्राइए महाशक्ति लेकिन हमारों देखते हैं तो यह देश महाशक्ति बनकर करते क्या हैं। तो सारी दुनिया पर प्रभुत्व संपाधन करते हैं। सारी दुनिया के साधनों का फ्रयम के लिए उप्लोग करते हैं। सारी दुनिया पर राज़नी की सत्ता अपनी जबे प्रत्यक्ष या आप उप्रत्यक्ष ऐसा प्रयास करते हैं। सारी दुनिया पर अपना ही रंद चड़ाने का प्रयास करते हैं, यह सब चलता है और चल रहा है, और इसलिए दुनिया में एक बहुत बढ़े भुभाग नहीं है, विद्वान लोग ऐसा सुखते हैं कि राष्ट्र बड़ा होगा दुनिया के लिए खतरनात बात है। नेशनलिजम इस शक्ते को आज दुनिया में अच्छा अर्थे नहीं है। कुछ वर जब हुआ, संद्वी योजना से युके जाना हुआ। तो वहां के पुद्धी जी भी उसे बात हो जी थी। चावीश-पुचास शेरिक लोगों से शंद्व के बारे में चेर्का हुआ। तो वहां के अपने कारिकरता ने कहा कि शब्दों के अर्थों के बारे में सावधार नहीं है, अंगरी जी आपकी बादा नहीं है। तो यहां बाच्चीत में शब्दों के अर्थभिन हो जाते है। इसलिए आप नेशनलिजम इस शब्दों के उप्योग बदाएं। आप नेशन लिपिकार चलेगा नैशनल ईसम बगत उसी वार अब ऐसे एक सब करता हुआ है